कोर्ट के आदेश के बाद अब भारत में इंटरनेट और मोबाइल कंपनियां कारोबार में cryptocurrency का सहारा ले सकती हैं।
जापान 1 अप्रैल से Bitcoin को कानूनी रूप से मान्यता देने जा रहा है।
बड़ी कंपनियां भी धीरे धीरे Bitcoin यूज एक्सेप्ट करने लगी है।
ऐसा क्या है Bitcoin में कि इसके मूल्य में इतनी ज्यादा बढ़ोतरी हो रही है, इतना ज्यादा इजाफा हो रहा है, वो भी इतनी तेजी के साथ?
साल 2008 में जब दुनिया में आर्थिक हालात खराब हुए, तब एक नई तरह की मुद्रा का उदय हुआ। USA, Russia, Germany, UK, China, Japan, Singapore जैसे समृद्ध देशों के साथ साथ लगभग दुनिया के सभी देशों ने इस मुद्रा को स्वीकार किया। जी हां, हम बात कर रहे हैं cryptocurrency Bitcoin की। दुनिया में इसकी स्वीकार्यता का अंदाजा आप इसकी ग्रोथ से लगा सकते हैं कि जब 2008 में Bitcoin शुरू हुआ था तब इसकी कीमत मात्र 60 पैसा थी और दिसंबर 2020 तक आते आते इसकी कीमत 20 लाख रुपए से ज्यादा हो गई। आज Apple, Microsoft, Google, Facebook, PayPal, Tesla के साथ साथ दुनिया भर की अधिकतर बड़ी कंपनियां cryptocurrency में भरोसा करती हैं। आज लगभग पूरी दुनिया के अर्थशास्त्री मानते हैं कि cryptocurrency दुनिया का आर्थिक भविष्य है और इसके विस्तार को रोका नहीं जा सकता।
Because some people have said, hey, Bitcoin is the answer to those problems. Are you a believer?
Well, Bitcoin is exciting because it shows how cheap it can be. Bitcoin is better than currency.
I think it's important to understand that this is a payment innovation that's taking place entirely outside the banking industry.
इसीलिए आज cryptocurrency को डिजिटल गोल्ड कहा जाने लगा है। इसी दौरान क्रिप्टो की इस तेज ग्रोथ को देखते हुए भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अप्रैल 2018 में cryptocurrency के प्रयोग पर रोक लगा दी, लेकिन सभी सुरक्षा बिंदुओं को देखते हुए 4 मार्च 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने इस रोक को हटा दिया।
सुप्रीम कोर्ट ने cryptocurrency पर भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से लगाए गए प्रतिबंध को बुधवार को हटा दिया। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस RF Nariman ने आरबीआई के 6 अप्रैल 2018 को जारी सर्कुलर को चुनौती देने वाली याचिका पर फैसला सुनाते हुए आरबीआई के प्रतिबंध वाले कदम को बेहद सख्त बताया। कोर्ट के आदेश के बाद अब भारत में इंटरनेट और मोबाइल कंपनियां कारोबार में cryptocurrency का सहारा ले सकती हैं।
और अब भारत में cryptocurrency इन्वेस्टमेंट पर हुए लाभ पर इनकम टैक्स देना भी अनिवार्य है।
लेकिन इसके बाद भी भारत में क्रिप्टो का प्रचार नहीं हो पाया, क्योंकि भारत में आम आदमी के लिए सामान्य बैंकों की तरह cryptocurrency का कोई भरोसेमंद प्लेटफॉर्म नहीं था जहां वो स्वयं जाकर क्रिप्टो का लेन देन कर सकें। और इन्हीं परेशानियों को भांपते हुए भारत में cryptocurrency की कमान संभालने का फैसला लिया भारत के United ग्रुप ने। United ग्रुप पिछले 10 वर्षों से भारत में फाइनेंस सेवाएं दे रहा था। ठीक उसी वक्त दुनिया की जानी मानी क्रिप्टो बैंकिंग कंपनी cashaa के फाउंडर अपने देश भारत में क्रिप्टो बैंकिंग शुरू करने के बारे में सोच रहे थे और इसके लिए उन्हें भारत में एक साथी कंपनी चाहिए थी। इसी क्रम में United के सीईओ मिस्टर दिनेश कुकरेजा और cashaa के सीईओ मिस्टर कुमार गौरव की मुलाकात हुई और दोनों ने मिलकर भारत की पहली CRYPTO BANK की नींव रखी और उसका नाम रखा यूनिकैश। आज यूनिकैश अपने यूनिक फीचर्स के साथ भारत में अपनी ब्रांचेस में cryptocurrency की सेवाएं दे रहा है। आज भारत दुनिया का पहला ऐसा देश है जहां ऑनलाइन के साथ साथ क्रिप्टो कंपनी की शाखाएं भी उपलब्ध हैं, जिसकी वजह से क्रिप्टो में लेन देन के दरवाजे आम आदमी के लिए खुल गए हैं। यूनिकैश अपने ग्राहकों को क्रिप्टो सेविंग अकाउंट उपलब्ध करवाता है, जिसमें बचत खाते का ब्याज मिलता है। इसके साथ साथ यूनिकैश cryptocurrency के बदले लोन लेने की सुविधा भी उपलब्ध करवाता है। और यही नहीं, यूनिकैश दुनिया का पहला ऐसा क्रिप्टो प्लेटफॉर्म है जो क्रिप्टो खरीदने के लिए भी लोन उपलब्ध करवाता है। इसके अलावा यूनिकैश अपने ग्राहकों को डेबिट कार्ड देता है, जिससे रुपए अथवा क्रिप्टो को कहीं भी इस्तेमाल किया जा सके। आज ऐसे यूनिक फीचर्स भारत में किसी भी कंपनी के पास नहीं है। यही वजह है कि जहां पहले cryptocurrency का लाभ दुनिया के बाकी लोग उठा रहे थे, वहीं अब भारत का आम आदमी भी cryptocurrency का लाभ उठा रहा है। और भारत में इस क्रिप्टो क्रांति को लीड कर रही है यूनिकैश। आज यूनिकैश जल्द से जल्द पूरे भारत में अपनी ब्रांचेस खोलकर क्रिप्टो कल्चर को घर घर तक पहुंचाने की तैयारी कर रही है, ताकि डिजिटल इंडिया के निर्माण में अपना योगदान दे सके। और इसके लिए यूनिकैश हर व्यक्ति को उसके पैसे का पूरा कंट्रोल देना चाहती है, जिससे वो आत्मनिर्भर बने। इसलिए यूनिकैश कभी भी कहीं भी रुपए और cryptocurrency को यूज करने की आजादी देता है। और यही यूनिकैश का मूल मंत्र है।
Unicash, your money, your way.